तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप photoshop के अंदर इस तरह के इमेज का background कैसे रिमूव कर सकते हो, जैसा कि अभी आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हो। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक इमेज, और इस इमेज में यहाँ पे देख सकते हो कि इसका जो बाल है कुछ इस तरह से बिखरा हुआ है। और अगर आप इसका background remove करने जाएंगे तो बहुत सारा टाइम लगेगा और इसे आप परफेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो मैंने कुछ इस तरह से यहाँ पे देख सकते हो, मैंने यहाँ पे कुछ इस तरह से इसका background remove किया है बिल्कुल परफेक्ट तरीका से, और इसका यहाँ पे बाल भी नहीं कटा है। और साथ ही आप इसका background भी कुछ इस तरह से चेंज कर सकते हो। तो आज यही सीखेंगे कि आप किसी भी इमेज में से इस तरह का परफेक्ट background कैसे रिमूव कर सकते हो, जैसा कि अभी आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हो। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रजा कुमार और आप देख रहे हो आपका अपना YouTube channel advance tech Raja. तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि मेरे आने वाली इसी तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये सब करने के लिए सबसे पहले मैं इसे यहाँ से कट कर देता हूँ और मैं आपको शुरू से समझाता हूँ कि आप इसे कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे photoshop seven point zero open करके रखा है, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। और ये ओपन करने के बाद सबसे पहले हम यहाँ पे ये लेयर पैनल को एक्टिवेट करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे विंडोज़ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको लेयर का ऑप्शन दिख जाएगा। तो सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो लेयर का जो ऑप्शन है वो इनेबल हो जाएगा। तो ये लेयर का ऑप्शन इनेबल होने के बाद अभी आपका जो भी इमेज है सिंपली आपको उसे ओपन करना है अपने photoshop में। तो उसके लिए हम यहाँ से फाइल पे क्लिक करेंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपका जो भी इमेज है आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। तो मेरे पास एक इमेज है तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो फोटो है वो कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा अपने photoshop में। और यहाँ पे देख सकते हो कि इसका जो हेयर है वो कुछ इस तरह से एक्स्ट्रा यहाँ पे background में कुछ मिला हुआ है। तो अगर आप इसे इरेज करेंगे कुछ इस तरह से तो यहाँ पे इसका जो हेयर है वो कुछ इस तरह से इरेज हो जाएगा, जो कि देखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। तो इसे हम कैसे करेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे इस लेयर वाले ऑप्शन पे आते हैं। तो ये लेयर वाले ऑप्शन पे आने के बाद अभी आपको यहाँ पे साइड में एक लॉक दिख रहा होगा। अगर आपका अभी यहाँ पे लॉक दिख रहा है तो सबसे पहले आप इसे अनलॉक कर लेंगे। तो उसके लिए हम यहाँ से डबल क्लिक करेंगे फोटो पे और यहाँ से ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये भी हमारा अनलॉक हो जाएगा। और अनलॉक होने के बाद अभी आपको यहाँ पे इसका एक कॉपी बनाना है। तो उसके लिए हम यहाँ पे कंट्रोल जे प्रेस करेंगे। तो जैसे आप कंट्रोल जे प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि इसका जो एक कॉपी है ये बन चुका है। और डुप्लीकेट लेयर क्रिएट होने के बाद अभी आपको यहाँ पे ये ऊपर वाली लेयर को सिलेक्ट करना है। देखिए हमारा ये फर्स्ट वाला जो इमेज है इसे आपको सेलेक्ट करना है। और ये सिलेक्ट करने के बाद अभी आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन दिख रहा होगा क्रिएट न्यू लेयर। तो सिंपली आपको यहाँ पे अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्रेस करना है और यहाँ से आपको इस क्रिएट ए लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो लेयर है वो कुछ इस तरह से बीच में बन जाएगा। जैसे आप कंट्रोल प्रेस करके करेंगे तभी आपका यहाँ पे लेयर जो है वो बीच में बनेगा, अदरवाइज ये नीचे बन जाएगा। इसलिए आपको कंट्रोल प्रेस करके यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपका एक लेयर क्रिएट हो जाएगा। और ये लेयर क्रिएट होने के बाद अभी आपको यहाँ पे इस क्रिएट ए फिल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको सॉलिड कलर का एक ऑप्शन दिख जाएगा। तो सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको ये रेड कलर को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ तक अभी हमारा हो चुका है। और ये कलर फिल होने के बाद अभी आपको यहाँ पे सबसे नीचे वाले लेयर को यहाँ से बंद कर देना है कुछ इस तरह से। और यहाँ से सबसे ऊपर वाले लेयर को हम सिलेक्ट करेंगे और ये सिलेक्ट करने के बाद अभी आपको यहाँ पे टूल वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ से आपको इरेजर टूल पे राइट क्लिक करना है और यहाँ से दूसरे नंबर पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा background इरेजर टूल। तो सिंपली आपको इसे सिलेक्ट करना है। और ये सिलेक्ट करने के बाद अभी आपको यहाँ पे सबसे पहले ऊपर में सेटिंग करना है कुछ। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट में जो ये ऑप्शन दिख रहा होगा तो यहाँ पे आपको ये लिमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको ये फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है इसे आपको चूज कर लेना है।
और यहाँ से आपको टॉलरेंस वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ से आपको ये फिफ्टी परसेंट आपको सिलेक्ट कर लेना है। और ये फिफ्टी चूज़ करने के बाद अभी आपको यहाँ पे इस बॉक्स पे आपको यहाँ पे चेक कर देना है कुछ इस तरह से। और ये चेक करने के बाद अभी आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे सैम्पलिंग का एक ऑप्शन दिख जाएगा। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको वंस को सिलेक्ट कर लेना है। तो ये अभी हमारा इतना सेटिंग हो चुका है। तो सिंपली आपको यही सेटिंग आपको कर देना है अपने फोटो में। और ये सेटिंग करने के बाद अभी आपको यहाँ पे जहाँ भी आपको background दिखे सिंपली आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये जो रेड कलर हमने यहाँ पे फिल किया था वही यहाँ पे ड्रॉ होगा। तो अगर आपका भी माउस कर्सर कुछ इस तरह से आता है तो सिंपली आप यहाँ से कैप्स बटन को दबाना अपने कीबोर्ड में, तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। अगर आपका यहाँ पे कुछ इस तरह से है तो आप अपने कीबोर्ड में कैप्स लॉक जो बटन होता है उसे आपको एक बार ऐसे दबाना है। तो जैसे आप इसे दबाएंगे तो ये कुछ इस तरह से सर्कल में बन जाएगा। और ये सर्कल में बनने के बाद अभी आपको यहाँ पे ये background को कुछ इस तरह से लेना है। जैसे आप यहाँ पे background पे क्लिक करेंगे तो ये भी हमारा कुछ इस तरह से पिक कर लेगा। और यहाँ पे आपको साइड साइड यहाँ पे देख सकते हो कि कुछ इस तरह से आपको भी करना है अपने इमेज में। जैसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ आपको भी कुछ इस तरह से करना है। तो मैं यहाँ पे जल्दी से कर लेता हूँ, फिर मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे पूरा कुछ इस तरह से ड्रॉ कर दिया है। तो आपको भी यहाँ पे कुछ इस तरह से ड्रॉ कर देना है। और ये ड्रॉ करने के बाद अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो कहीं कहीं है हमारा जो रेड कलर है वो थोड़ा सा बाल में भी आ चुका है। तो इसे हटाने के लिए सिंपली आप यहाँ पे इरेजर टूल के राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको इरेजर टूल को सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपको इरेज टू हिस्ट्री पे क्लिक करना है। तो जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका ब्रश खुल जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे जहाँ भी आपको एक्स्ट्रा जो ड्रॉ हो चुका है उसे आप यहाँ पे कुछ इस तरह से इरेज भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे जल्दी से कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने पूरा कर दिया है। और ये करने के बाद सिंपली अभी आपको यहाँ पे ये रेड कलर को यहाँ से बंद कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो background है वो पूरी तरह से परफेक्ट तरीके से यहाँ पे रिमूव हो चुका है। और साथ ही आप यहाँ पे डिटेल देख सकते हो हेयर का। तो मैं आपको ओरिजिनल इमेज यहाँ पे शो करके दिखाता हूँ। ये कुछ इस तरह से यहाँ पे हेयर इसमें लगा हुआ है और यहाँ पे जो background remove हुआ है वो कुछ इस तरह से है, यहाँ पे देख सकते हो। और अगर आप चाहते हो इसके पीछे कोई दूसरा background लगाना तो वो भी कर सकते हो। तो उसके लिए सिंपली आप यहाँ पे फिर से फाइल पे क्लिक करेंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो भी background आपको लगाना हो अपने इमेज में सिंपली आप इसे सेलेक्ट कर लेना और यहाँ से ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। और जैसे आप ओपन करेंगे तो ये वाला background अब यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे हम इस वाले background को पकड़ के इस वाले पेज पे ला के छोड़ देंगे और यहाँ पे इस वाले इमेज को बड़ा कर लेंगे। और यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो background है वो अभी हमारा सबसे ऊपर आ रहा है। तो इसे इमेज के पीछे लाने के लिए सिंपली आप यहाँ पे इस वाले background को पकड़ के इस वाले इमेज के नीचे रख देंगे तो ये वाला इमेज हमारा पीछे चला जाएगा। और यहाँ पे हम background को अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं कुछ इस तरह से। यहाँ पे देख सकते हो आप पकड़ के कुछ इस तरह से सेट कर देना अपने background को। और ये होने के बाद अभी आपको अपने कीबोर्ड में इंटर जो बटन होता है उसे आपको एक बार ऐसे दबाना है। तो जैसे आप इंटर करेंगे तो हमारा जो background है वो कुछ इस तरह से चेंज हो जाएगा। तो इसी तरह से आप यहाँ पे कोई सा भी background ऐड कर सकते हो। और अगर आप चाहते हो इसे पी एन जी में सेव करना तो आप पी एन जी में भी सेव कर सकते हो, आप कहीं भी यूज़ कर सकते हो इस इमेज को। तो आज का वीडियो इसी पे था कि आप किसी भी इमेज में से हेयर को कैसे रिमूव कर सकते हो परफेक्ट तरीके से और साथ ही आप उसका background कैसे रिमूव कर सकते हो। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाली इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।